नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul Classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं क्लास एट के लिए मैथ। दोस्तों साइंस का जो है आप पिछले वीडियो में देख सकते हैं, ये सेट दो है, सेट वन जो है आप पिछले वीडियो में देख सकते हैं। दोस्तों यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। पहला क्वेश्चन है, किसी पंचभुज के पांचों अंतःकोण का योग क्या होगा? तो दोस्तों पंचभुज, पंचभुज के पांचों अंतकोणों का योग जो होगा 540 होगा। हमारा आंसर हो जाएगा घ नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में सरल बंद, सरल बंद आकृति का उदाहरण नहीं है। उदाहरण नहीं है ये आपको बताना है दोस्तों, तो उदाहरण नहीं है आपका घ नंबर आठ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, जीरो दशमलव जीरो छः दो पाँच का वर्गमूल निम्नलिखित में कौन होगा? जीरो दशमलव जीरो छः दो पाँच, छः दो पाँच किसका स्क्वायर है जी? पच्चीस का स्क्वायर है। पच्चीस का स्क्वायर आपका क्या होता है? छः सौ पच्चीस होता है। तो यहाँ तो आपका पच्चीस हो जाएगा, लेकिन एक जीरो एक्स्ट्रा है तो नीचे आपका, आप चाहे तो इसको ऐसे बना सकते हैं छः सौ पच्चीस, अब बाटा नीचे कितना जीरो होगा तो चार जीरो होगा। तो छः सौ पच्चीस का आपका वर्गमूल हो जाएगा पच्चीस, और आपका दो इतना है तो आपका हो जाएगा सौ। ठीक है, तो इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो दशमलव टू फाइव, जीरो दशमलव टू फाइव। इस तरह से हमारा आंसर क्या हो जाएगा, घ नंबर आंसर हो जाएगा जीरो दशमलव दो पाँच। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यदि वर्तमान आयु एक्स वर्ष है तो पाँच वर्ष के बाद आयु क्या होगा? पाँच वर्ष के बाद आयु क्या होगा? देखिए जब वर्तमान में एक्स वर्ष है, बाद पाँच वर्ष बाद तो एक्स प्लस पाँच, अगर बाद कह रहा है, पहले रहता है तो घटाया जाता है, बाद में रहता है तो जोड़ा जाता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, क नंबर। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन मिलान कीजिए है, मिलान कीजिए। देखिए ये है आपका, इस तरह से आपको जो एक लिखा जाता है दो हो गया, एक दो, और इस तरह से आपको तीन लिखा था, इस तरह से चार लिखा था, चार गो लाइन, और आपको पाँच लिखाता है, चार लिख के ऐसे कर दिया जाता है। तो ये पाँच और तीन कितना है हमारा आठ, तो हमारा आंसर हो गया आठ ये। ठीक है, अब देखिए एक पर इन्वर्स है, ए पर माइनस है, यहाँ पे माइनस रहता है इस तरह से, तो एक बटा ए हो जाता है, बटा में क्या हो जाता है एक बटा ए, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा घ नंबर। अब देखिए ए प्लस बी के whole square, A plus B के होल स्क्वायर आपका क्या फॉर्मूला होता है, A square plus two A B plus B square, तो हमारा ये हो जाएगा। लास्ट है दो सौ इक्यासी, दो सौ इक्यासी पॉइंट नब्बे इकतालीस ऑन द रूट, यानी कि आपको क्या निकालना है इसका वर्गमूल निकालना है। तो देखिए तीनों तो हो ही गया, लास्ट ही ना बचा ये, तो इसमें मिलान कर देंगे हम। इसका मिलान आठ है तो ये आठ वाला में कर दिए, आपको मिलान करना है तो ए वाला को ए वाला में कर दिया, ए प्लस बी को होल स्क्वायर को इसमें कर दिए, तो ये हमारा मिलान हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अब हमारा क्वेश्चन है कोष्टक में सही विकल्प चुनकर खाली जगहों को भरना है, आपको खाली जगहों को भरना है। अब यहाँ देखिए, जिस संख्या के इकाई का अंक एक होता है उसके घन के इकाई का अंक क्या होगा, ये आपको बताना है। घन के इकाई का अंक क्या होगा। तो दोस्तों आपको हम बता दें इकाई एक, तो एक का ही होगा, यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा एक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है। सबसे छोटी अभाज्य कह रहा है जिसमें भाग नहीं लगता हो, ठीक है। तो अभाज्य संख्या आपका सबसे छोटी क्या है, आप देखिए दो है और तीन है, दो तीन दोनों है अभाज्य संख्या, क्योंकि दो सबसे छोटी कह रहा है यहाँ पे, तो हमारा आंसर जो है दो हो जाएगा। सम संख्या का घन क्या होता है, ये बताना है, सम होता है या विषम होता है। सम संख्या का घन, तो सम संख्या का घन जो होता है दोस्तों आपको सम ही होता है, तो आपको यहाँ क्या भराएगा, सम। अब देखिए चौंसठ का घनमूल क्या होगा, तो चौंसठ का घनमूल यानी कि चार के क्यूब होता है चौंसठ, तो हमारा आंसर हो जाएगा चार। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, क्या दो सेंटीमीटर दो सेंटीमीटर चार सेंटीमीटर भुजाओं वाली त्रिभुज की रचना की जा सकती है, ये आपको बताना है चार के पहला में। तो दो सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर और चार सेंटीमीटर भुजा की त्रिभुज की रचना जो है नहीं की जा सकती है, ये आपका चार का पहला हो गया। दूसरा है ए के पावर एम गुणे ए के पावर एन, तो नीचे बेस आपका क्या है, सेम है, तो बेस सेम रहता है तो आपका हो जाता है ए के पावर एम प्लस एन, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। उसके बाद है minus three x minus three x square x से गुणा करने पर क्या प्राप्त होगा। तो देखिए माइनस माइनस गुणा में क्या होता है हमारा, गुणा में माइनस माइनस जो है प्लस हो जाता है, तो प्लस हो जाएगा। तीन में तीन से करेंगे तो तीन तरीका नौ, और एक्स इसमें है दो गो एक्स स्क्वायर इस एक्स स्क्वायर इसमें है, तो आपका हो जाएगा एक्स क्यू, और इसमें वाई है नहीं सिर्फ इसमें है तो ये वाई, तो नौ एक्स क्यू वाई आपका आंसर हो जाएगा। लास्ट है ऐसा समीकरण जो चर के सभी मानों के लिए सत्य होती है, आपको ऐसा बताना है। तो दोस्तों आपको हम बता दें एक हो जाएगा हमारा यहाँ पे चार नंबर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, आठ के स्क्वायर है, आठ के स्क्वायर को आधार दो और घात के रूप में व्यक्त करना है, तो आप आठ को लिख सकते हैं दो के पावर क्यू, और ऊपर कितना है आपका स्क्वायर है, क्योंकि दो के क्यू कितना होता है आठ। अब आप इसको लिख सकते हैं तीन दूना छः, तो ये आपका आंसर हो जाएगा दो के पावर छः हमारा आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है पाँच गुणे दस के पावर माइनस पाँच को सामान्य रूप में जो है आपको लिखना है। तो आपका हो जाएगा ये पाँच बटा दस के पावर पाँच, क्योंकि माइनस है तो बाटा में जाकर हो जाएगा। तब आप लिख सकते हैं पाँच बाटा दस के पावर पाँच है, तो आप आराम से पाँच जीरो लिख दीजिए, पाँच जीरो हो गया। अब क्या करेंगे, इससे भाग दे देंगे, तो भाग देंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, जीरो दशमलव जीरो दशमलव जीरो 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 पाँच, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ये हमारा जो है घात के रूप में जो है सामान्य रूप में हो गया, ये हमारा ये हमारा आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका x plus one by x के होल स्क्वायर को हल करें, यानी कि ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर आपका क्या फॉर्मूला हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस वन बटा x square plus two into a b, तो ए के जगह एक्स और बी के जगह वन बाई एक्स, तो एक्स से एक्स कट गया, हमारा हो जाएगा अब x square plus one by x square plus दो, ये हमारा आंसर हो जाएगा x square plus one by x square plus दो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक समलंब चतुर्भुज के समानांतर भुजाएं बारह मीटर और आपका जो है बारह मीटर है और तेरह मीटर है, बारह मीटर और आपका तो तथा उनके बीच की दूरी तीन मीटर है, तो समलंब का क्षेत्रफल क्या होगा, समलंब का क्षेत्रफल क्या होगा ये आपको बताना है। बारह मीटर और आठ मीटर है, तो हमारा जो है समलंब का है, तो समलंब हम बनाते हैं। देखिए यहाँ पे समलंब हो गया ये हमारा, एक हमारा कितना है बारह मीटर है ये, और ये जो है हमारा आठ मीटर है, ठीक है, और तीन मीटर जो है इसका ऊंचाई, ये तीन मीटर है आपका इसका, ठीक है। तो समलंब चतुर्भुज के क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, एक बटा दो गुणे एच प्लस समांतर भुजाओं का योग होता है। तो उस फार्मूला पर हम बनाएंगे इसको, तो एक बटा दो होता है गुणे एच आई ए प्लस बी होता है, तो हो जाएगा एक बटा दो एच के मान तीन और रूट में हो जाएगा आपका बारह प्लस आठ, ठीक है, एक बटा तीन, ये आपका हो जाएगा बीस, और कटाएंगे दो से तो हो जाएगा दस, तो दस तिहाई तीस, यानी कि तीस वर्ग मीटर हो जाएगा हमारा सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा, एक घन की भुजा पाँच सेंटीमीटर है तो घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करें। तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है हमारा छः ए स्क्वायर, तो हो जाएगा छः गुणे पाँच के स्क्वायर, तो पाँच छः गुणे पाँचा पच्चीस, ठीक है, तो कितना हो जाएगा एक सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर।
इस तरह से हमारा घन का निकल गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको फैक्टर करना x square plus nine x minus बाईस का गुणनखंड ज्ञात करना है। देखिए यहाँ पे क्या है आपका बाईस है, तो इसका हम फैक्टर निकालेंगे। फैक्टर निकालने के लिए हम एक पिछले वीडियो में आप देख सकते हैं बताए हुए हैं पूरा डिटेल्स में। ये इसका फैक्टर हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस ग्यारह एक्स माइनस दो एक्स माइनस बाईस, क्योंकि ग्यारह में से दो जाएगा तो क्या हो जाएगा हमारा नौ एक्स आ जाएगा आपका, और ग्यारह दूना बाईस भी आ जा रहा है। एक्स इंटू एक्स प्लस ग्यारह, एक्स कॉमन करेंगे दोनों में तो एक्स कॉमन हो गया हमारा, तो एक्स <coughs> अब देखिए यहाँ हमारा माइनस दो कॉमन कर लेंगे तो एक्स प्लस ग्यारह, ये दोनों को एक साथ लिखा जाता है, तो एक्स माइनस। दोस्तों आपको अगर समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं तो आप जो है इसमें से भी जो है आप स्क्रीनशॉट लेकर बना सकते हैं। जैसे आपको समलम का क्षेत्रफल वाला बना है तो इसमें देख सकते हैं आप कैसे बना हुआ है। घन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल छः स्क्वायर आपको हम अभी बताएं तो इस तरह से बना हुआ है। आप देख सकते हैं x square plus nine x का इस तरह से आपको बना हुआ है। स्क्रीनशॉट लेकर आप बना सकते हैं इस क्वेश्चन को। और पूरे डिटेल्स में समझने के लिए आप हमारे पिछले वीडियो में देखिएगा जो कि बोर्ड पर बनाए हुए हैं। दोस्तों यदि समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। थैंक यू दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।